वेलकम स्टूडेंट्स और मैं आज जो बहुत इम्पोर्टेंट खबर देने जा रहा हूँ, उसको आप समझ लीजिए। मैं जानता हूँ कि छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय से result आउट हो चुका है और ये बी ए बी एस सी प्रथम, थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के सभी स्टूडेंट्स के ऊपर अप्लाई भी कर रहा है। समझने की बात यह है कि आपके छः पेपर्स हैं और किसी के कम हैं फिफ्थ सेमेस्टर वालों के। बहरहाल आप सभी लोग इस बात को देखिए कि इस बात को घबराइए मत कि आपका result ख़राब है। कहीं आप कैरी ऑन देखते हैं, कैरी ओवर लिखा हुआ है, किसी में एक पेपर में आपको एफ दिखाई देता है, बैक पेपर की स्थिति दिखाई देती है, तो उससे आपको घबराने की किसी को ज़रूरत नहीं है। या कभी आपने result देखने की कोशिश की तो उस पर पासवर्ड मांग रहा है कभी कुछ, तो ये हैंगिंग हो रही है, इससे भी घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। result बहुत अच्छा है आप लोगों का, अच्छी परसेंटेज के साथ आ रहा है। छत्रपति साहू जी महाराज ने बहुत अच्छी तरीके से result दिया है। किसी बच्चे के result में एबसेंट है तो उसके लिए भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, उसका भी संशोधन हो जाता है। अगर उस बच्चे ने अपनी परीक्षा दी है और उसके बावजूद भी अगर एबसेंट है तो उसके जो एबसेंटी सीट है उसे देख करके, उसकी प्रेजेंट को देख करके एक लेटर कॉलेज से बन जाता है और विश्वविद्यालय से वो संशोधन हो जाता है, तो उसमें भी कोई चिंता की परेशानी वाली बात नहीं है, बच्चे घबराए नहीं। और मानवीय भूल कंप्यूटर पे एंट्री करते पे विश्वविद्यालय से या किसी भी जगह से कहीं भी हो सकती है, कॉलेज से हो सकती है, परीक्षा केंद्र जहाँ गए वहाँ हो सकती है, वो सारी चीज़ें संशोधित हो जाती हैं। और रही बात एक या दो नंबर से या चार नंबर से कहीं फेल भी हो गए हो तो उसके लिए आपके पास अभी दो चांसेस हैं। आप अगले सेमेस्टर में जब अगर फर्स्ट वालों का जो बैक आया है तो थर्ड में पड़ जाता है बैक पेपर, और फिफ्थ में भी पड़ सकता है वो। अगर थर्ड में नहीं डालना चाहते तो फिफ्थ में आप ले सकते हैं। इसी तरीके से थर्ड सेमेस्टर वालों को भी फिफ्थ में बैक पेपर डालने का चांस है। अगर फिफ्थ में नहीं डाल पाए तो वो अगली बार जब फर्स्ट सेमेस्टर का बैक पेपर जो रेगुलर एग्जाम होगा उसके साथ उन बच्चों के साथ बैठ के वो बैक पेपर दे सकता है। तो एन ई पी यानी कि जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है दो हज़ार ट्वेंटी ट्वेंटी वाली, तो इसमें क्या है कि ये सारी सुविधाएँ विश्वविद्यालय के द्वारा दी हुई हैं, भारत सरकार के द्वारा इस नई शिक्षा नीति में दिया हुआ है। तो कतई बिल्कुल घबराए नहीं, अपने टीचर्स की रेस्पेक्ट भी कम नहीं करें, आपस में प्रेम से रहें। और एक बात और बता दें कि सब लोग अपनी अपनी मार्कशीटें जिनके हाथ में आ गई तो वो अभी अगर फिफ्थ में है तो वो first semester, third semester, first, second, third, fourth सभी की मार्कशीटें लगा करके अपने फॉर्म के साथ जमा करें, जिससे कि मैं उसको कैरी ऑन कर सकूँ, देख सकूँ, समझ सकूँ कहीं कोई फॉल्ट तो नहीं है। <coughs> कुछ बच्चों के साथ ऐसा भी हुआ है कि जब उनका परीक्षा के लिए एग्जामिनेशन फॉर्म भरा गया था, सब्जेक्ट सिलेक्शन हुआ था, तो विश्वविद्यालय के द्वारा उसको सिलेक्ट करने के पश्चात उसको प्रवेश पत्र दे दिया गया था।
मनसुंदर तो आएगा। अरे भाई अरे
और वो उस प्रवेश पत्र के बाद में विश्वविद्यालय ने जब देखा कि वो सब्जेक्ट या कहीं कुछ फॉल्ट हो रहा है तो उन्होंने उसके बाद दूसरा प्रवेश पत्र दे दिया।
ये वही लोग हैं इस नाटक वाले। ये जितने हैं ना ये सब नाटक वाले हैं।
और कुछ बच्चों को ये बात पता नहीं चल पाई, या जो पहले पेपर दे चुके थे उन्होंने दोबारा पेपर नहीं दिया।
मनसुंदर का कृष्णा वाले का वो कृष्ण का है। बहुत नाटक ये देखो।
तो ये थोड़ा सा कन्फ्यूजन रहा है परीक्षा के कार्यक्रम में, तो वो भी अब संशोधित आगे से कभी नहीं होगी, ऐसी समस्याएँ ऐसे सब सेट कर दिया गया है। तो वो सारी चीज़ों को सही किया जा रहा है, उसकी लिखा पढ़ी चल रही है, तो सब चलेगा आगे। तो आप एक छात्र जीवन में हैं तो कतई आप घबराएँ नहीं और कॉलेज के साथ, विश्वविद्यालय के साथ बड़े प्रेम से आगे बढ़ते हुए आगे बढ़ने की कोशिश करें।
ये पता है कौन है? ये है उसकी है।
तो कतई घबराने वाली बात नहीं है और चिंता करने लगते हैं कि अब क्या होगा ये हो, और कोई भी <coughs> ऐसा नहीं है। मैंने अभी मोस्टली लोगों का ये देखा हुआ है कि बहुत अच्छे मार्क्स आए हुए हैं, बहुत अच्छे ग्रेड है उनके पास, क्रेडिट उन्होंने बहुत अच्छा ले रखा है। तो टोटल यहाँ क्रेडिट्स के ऊपर चलता है और क्रेडिट आपके बहुत अच्छे हैं, तो ये बहुत ही अच्छा गुड लक है। तो अपनी परीक्षा को समझते रहिए, बस सीधी सी बात है। कल यानी कि आप मंडे को आप कॉलेज पहुंचिए, अपना एडमिशन ले लीजिए और साथ में अब तक की जो भी मार्कशीटें हैं आपके पास, फ़ोटो स्टेट हैं, वो अपने आधार के साथ में, अपने फ़ोटो के साथ में, अपने फॉर्म के साथ सबमिट करवा दीजिए, <coughs> जिससे कि आपके प्राचार्य को या आपके कॉलेज के ऑफिस को उसको सेटल करने में और मुझे भी कोई परेशानी ना हो। तो बच्चों, आप लोगों का सहयोग मुझे बहुत ही ज़रूरत है और इस समय आप ही का कैरियर के बनाने में हम लगे हुए हैं। तो कुछ कुछ गलती हमसे भी बाई चांस हो सकती है या आपसे भी हो सकती है, तो हमें और आपको मिलके ही चलना होगा सफलता लेने के लिए। तो बच्चों, गुड लक और बहुत अच्छा result है और अपनी फ़ीस जो है वो अपनी जमा करें और जो आखिरी सेमेस्टर में सिक्स में आ रहे हैं तो उनको डिग्री की फ़ीस भी जमा करनी पड़ेगी टाइम से पहले ही, कोशिश ये करना है, क्योंकि धीरे धीरे आपको देना ही। और अभी अगली जो परीक्षा आने वाली है वो भी एक दो महीने में, दो ही महीने का टाइम रह जाएगा, तो इस समय वो ऑब्जेक्टिव परीक्षा होगी। तो अभी फटाफट रेडी रहिए सक्सेस के लिए, आगे के देखिए और जो पिछले जो गलती होती है उसमें सुधार किया जाता है और अगले सुधार के लिए, आगे सफलता प्राप्त करने के लिए आप मेरे साथ कंधे से कंधा मिला के चलिए, मेरे प्यारे बच्चे हो और मैं यही चाहूँगा कि किसी को कोई तकलीफ़ ना हो और हमेशा मैं प्रयास करता हूँ, अगर फिर भी कोई त्रुटि होती है मुझसे तो मैं क्षमा प्रार्थी भी हूँ बच्चों से। ऐसा कुछ नहीं, बड़ा है तो वो अपने बच्चों से भी सॉरी कह सकता है, किसी बात का किसी को ठेस लगा हो। तो बहरहाल मेरा यही प्रयास रहेगा कि बच्चों आपको बहुत अच्छी सफलताएँ मिले और बहुत अच्छी मेहनत के साथ अब अगले पड़ाव पे हम लोगों को पहुंचना होगा। तो गुड लक। और ये इस चैनल को drtripathisir के नाम से youtube पर है और मैं बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी अगले सेमेस्टर के सभी सब्जेक्टों के उपलब्ध कराने की कोशिश करता रहूँगा और ये youtube channel drtripathisir के नाम से इस पर आपको सब कुछ मिलेगा। बने रहे drtripathisir के साथ। Good luck.